आइए देखते हैं आज का महत्वपूर्ण वास्तु विषय एक्सपर्ट सत्येंद्र गौतम जी के साथ।
आज का वास्तु विषय है स्टेयर्स या सीढ़ियाँ। बड़ा सिंपल कंपोनेंट लगता है एक घर में, लेकिन अगर आप डिटेल में इसको समझेंगे, जो कि आज मैं वास्तु प्रिंसिपल अनुसार आपसे बात करूंगा, तो आपको पता चलेगा कि जो सीढ़ियां या स्टेयर्स इतना हम सिंपल कंपोनेंट मान रहे हैं, वो इतना सिंपल है नहीं। ये पूरे घर की वास्तु को डिस्टर्ब भी कर सकता है और पूरे वास्तु को अनहांस भी कर सकता है। जितने भी डायरेक्शन जोन हैं, हम आज देखेंगे कि स्टेयर्स किन किन डायरेक्शंस में वास्तु अनुकूल हैं और किन किन डायरेक्शंस में वास्तु में ये बताया गया है कि ये नहीं होने चाहिए। पूरे घर में अगर हम हैवी कंपोनेंट की बात करें, हैवी ऑब्जेक्ट की बात करें, तो सीढ़ियां सबसे ज़्यादा भारी या हैवी कंपोनेंट माना जाता है। और घरों में सीढ़ियां ज़्यादातर आर सी सी, जिसको हम बोलते हैं रेनफोर्स कंक्रीट स्ट्रक्चर की होती हैं, कंक्रीट की होती हैं, तो बहुत ज़्यादा हैवी मानी जाती हैं। जब हम घर में इसका प्लेसमेंट करते हैं तो जो वास्तु का प्रिंसिपल है या हम कहें जो बेसिक है, उसको आप समझिए तो आपको इसकी लोकेशन को प्लेस करने में आसानी रहेगी। देखिए, वास्तु प्रिंसिपल के अनुसार पूरे घर में नॉर्थ और ईस्ट लाइट होना चाहिए, लो होना चाहिए कंपेयर टू साउथ और वेस्ट। नॉर्थ और ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट भी इसमें बिग ओपनिंग होनी चाहिए, जिससे कि ये जोन जो है फ्रॉम नॉर्थ टिल ईस्ट ये हमेशा हल्का रहे। और साउथ और वेस्ट, जिसमें कि साउथ वेस्ट भी है, वो घर में सबसे हैवीएस्ट हो। इसका लॉजिक ये है, जो पॉजिटिव मैग्नेटिक एनर्जीज हैं वो नॉर्थ ईस्ट से एंटर करती हैं कॉस्मिक एनर्जीज हैं वो भी नॉर्थ ईस्ट से एंटर करती हैं। जो highly positive north pole energies हैं वो नॉर्थ से एंटर करती हैं। सोलर एनर्जीज ईस्ट से एंटर करती हैं। तो इन डायरेक्शंस में नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट से हमें बिग ओपनिंग रखनी पड़ती है ताकि ये एनर्जीज फ्री फ्लो में एंटर करें। तो ये जोन सबसे ज़्यादा लाइट होना चाहिए। ये एनर्जीज जब एंटर करती हैं तो इनको मूवमेंट के लिए भी स्पेस चाहिए या पैसे चाहिए, इनमें कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आना चाहिए। इनकी वजह से ये जोन लाइट होते हैं, हल्के होते हैं कंपेयर टू साउथ वेस्ट और साउथ वेस्ट से। सीढ़ियां, जैसे मैंने कहा, बहुत ही हैवी कंपोनेंट है। हम इसको अगर आठों डायरेक्शंस में हम आपसे बात करते हैं, क्योंकि कई बार ना समझी में सीढ़ियां हम कहीं भी बना देते हैं, ऐसा नहीं है। पहला डायरेक्शन हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट की। बहुत ही क्रिटिकल जोन है, बहुत ही सेंसिटिव जोन है। ये जोन सबसे ज़्यादा लाइट होना चाहिए सभी आठों दिशाओं में। यहां सीढ़ियां बनाने का मतलब हमने नॉर्थ ईस्ट को बहुत हैवी कर दिया। यहां पे मैग्नेटिक एनर्जीज, कॉस्मिक एनर्जीज सब अफेक्ट होंगी, ऑब्स्ट्रक्ट होंगी। हैवी होने की वजह से पूरे घर का पीस, विजडम, नॉलेज पे अफेक्ट आएगा। तो सीढ़ियां नॉर्थ ईस्ट में प्रोहिबिटेड हैं। दूसरा डायरेक्शन हम देखते हैं नॉर्थ। नॉर्थ डायरेक्शन एक बहुत ही पावरफुल डायरेक्शन है, पोलर एनर्जीज का सोर्स है और कैरियर, अपॉर्चुनिटी और प्रोग्रेस का भी जोन है। अगर यहां हमने सीढ़ियां बनाई तो हमने नॉर्थ को भी हैवी कर दिया, जबकि north has to be light, हल्का होना चाहिए। तो वास्तु प्रिंसिपल के अनुसार नॉर्थ में भी आप सीढ़ियां नहीं बना सकते हैं। हम एक और डायरेक्शन देखते हैं, ईस्ट डायरेक्शन। ये भी सोलर एनर्जीज की बहुत स्ट्रॉन्ग डायरेक्शन है, ये भी हल्की होनी चाहिए। यहां हमने सीढ़ियां बनाई तो इस जोन को हमने हैवी कर दिया। फैमिली का एसोसिएशन समाज के साथ, नेम एंड फेम अफेक्ट होता है। तो ईस्ट में भी आप सीढ़ियां नहीं बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं साउथ डायरेक्शन की। जैसा मैंने कहा, ये डायरेक्शन हैवी होना चाहिए। इस डायरेक्शन में अगर हम सीढ़ी बनाते हैं तो ये सही डायरेक्शन है सीढ़ियों के लिए।
ये जोन स्टेबिलिटी लाता है और इंश्योर करता है कि फैमिली में प्रोग्रेस हो, प्रॉस्पेरिटी हो। तो साउथ जोन में सीढ़ियां रिकमेंडेड है वास्तु अनुसार। साउथ वेस्ट जो नैऋत्य कोण है, जिसका एलिमेंट अर्थ है, जो पूरे घर में या आठों दिशाओं में सबसे हैवी होना चाहिए, यहां अगर सीढ़ी है या स्टेयर्स हैं तो ये सबसे उत्तम है। जो सबसे अच्छी या बेस्ट डायरेक्शन है स्टेयर्स की या सीढ़ियों की घर में, वो है साउथ वेस्ट। ऑफिस में भी यही प्रिंसिपल अप्लाई होता है, किसी बिल्डिंग में भी, कि south west should be heaviest और वहां अगर सीढ़ी है तो ये वास्तु अनुकूल है। साउथ ईस्ट अग्नि का जोन है, ये अगर जोन हैवी है, सीढ़ियां अगर यहां बनाते हैं तो इसमें कोई हार्म नहीं है। ये भी एवरेज जोन है सीढ़ियों के लिए, यहां सीढ़ियां बन सकती हैं। अब हम बात करते हैं नॉर्थ वेस्ट में। नॉर्थ वेस्ट क्योंकि इसमें नॉर्थ का भी पोर्शन इन्वॉल्व है, यहां पे आप सीढ़ियां ना बनाएं, इस जोन को आप हैवी ना रखें, इस जोन को हल्का ही रहने दें। वेस्ट डायरेक्शन में अगर आपके पास जगह नहीं है तो आप वेस्ट डायरेक्शन में भी सीढ़ियां बना सकते हैं। घर के या किसी भी बिल्डिंग के बीच का जो स्थान है वो ब्रह्म स्थान है। ब्रह्म स्थान हमेशा खाली होना चाहिए, वैकेंट होना चाहिए और वहां कोई बड़ा या हैवी ऑब्जेक्ट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो ब्रह्म स्थान या सेंटर ऑफ the house या बिल्डिंग स्टेयर या सीढ़ियां नहीं होना चाहिए। हमने देखे सीढ़ियों के लिए कौन सी डायरेक्शन सबसे उत्तम है वास्तु अनुसार और कौन सी वर्जित है। इन गाइडलाइंस को आप फॉलो करें स्टेयर्स के संबंध में, क्योंकि ये अक्सर हमने देखा है कि जब स्टेयर्स को लोकेट करने की बारी आती है तो लोग जानकारी नहीं होने की वजह से या इग्नोरेंस में इसको गलत डायरेक्शन में लोकेट करते हैं और इसका जो इम्पैक्ट है वो बहुत ही सीरियस होता है। आपका सीढ़ियों से रिलेटेड कोई सवाल है, क्वेरी है, आप हमसे जुड़ सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं।
अगले एपिसोड में हम एक नए सब्जेक्ट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर जुड़ेंगे। Thank you, धन्यवाद।
साइंटिफिक वास्तु सीखने के लिए शीघ्र शुरू होने वाली वर्कशॉप के लिए आज ही एनरोल करें। वन डे ओरिएंटेशन वर्कशॉप या three day basic vastu course enrolment के लिए संपर्क करें या आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं nine six five double zero four five four zero six, email satendra Vastu at Rediffmail dot com. अगर आपको ये जानकारियां उपयोगी लगी तो चैनल को लाइक करें और लाइक आइकन पर प्रेस करें और इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करें।